दोस्तों, आज आप कंस्ट्रक्शन साइट पर काम करने वाली ऐसी ऐसी मशीनें देखने वाले हैं, जिनके इस्तेमाल के बाद कंस्ट्रक्शन साइट का हैवी ड्यूटी वर्क काफी ज्यादा आसान हो जाने वाला है और हैवी वर्क कैबिन में बैठकर एसी के अंदर आपके सामने ही पूरा होने वाला है। वीडियो के अंदर आपको कुछ ही मिनटों में सड़क बनाने वाली और पहाड़ों को तोड़ देने वाली मशीनें भी मिलने वाली हैं भैया। तो बिना देर किए वीडियो को एंड तक देखने के लिए आराम से बैठ जाइए। तो फिर देर किस बात की है, चलिए स्टार्ट करते हैं इस कमाल के वीडियो को। नंबर दस, प्रोजेक्ट टेट्रा केस। ये दुनिया का पहला मीथेन पावर कंस्ट्रक्शन व्हीकल है। इसको चलाने के लिए डीजल या पेट्रोल की जरूरत नहीं होती है। इसे चलाने के लिए बायोमीथेन की जरूरत होती है, जो बायोडाइजेस्टर से इसे मिलती है। ये power waste food, wood chippings and animal waste से ली जाती है, जिनमें कार्बन न्यूट्रल मौजूद होते हैं। इसके इंजन में 230 हॉर्स पावर की ताकत है और कंस्ट्रक्शन साइट पर या डिमोलिशन साइट पर वर्क करने के लिए ये अच्छी खासी पावर अपने पास रखता है। फेस रिकॉग्निशन सिस्टम इसमें लगाया गया है, यानी हर कोई बिना इजाजत के इसे चला नहीं सकता। इसके लिए इस ट्रक की इजाजत और उसके मालिक की इजाजत भी बहुत ही ज्यादा जरूरी होती है। इसे फ्लैट सरफेस पर वर्किंग के लिए तो लगाया ही जा सकता है। आप पहाड़ों की ऊंचाई पर ले जाकर भी इसके साथ कैबिन में बैठकर आराम से काम करवा सकते हैं। इसका कैबिन काफी ज्यादा सिक्योर और ड्राइवर सेफ्टी के साथ बनाया गया है। नंबर नौ, रोल बार 500। ये स्नो ब्लोअर मशीन है जिसे स्पेशल बर्फीले एरिया में काम करने को बनाया गया है। ये स्नो ब्लोअर काफी पावरफुल तरीके से वर्क करती है। बर्फीले एरिया की पेडेस्ट्रियन सरफेस को क्लीन करने के लिए इस ब्लोअर का यूज किया जाता है। ये स्नो कटिंग का काम भी करती है और स्नो रेनिंग भी करती है। ये बर्फ को काटते हुए अपने अंदर लेती है और उसकी बारिश अपनी दूसरी तरफ से पेडेस्ट्रियन सरफेस के साइड पर करती है। यानी कि आप अगर कहीं बर्फ की बारिश कराना चाहते हैं तब भी इसे यूज कर सकते हैं। बर्फीले इलाकों में जहाँ गाड़ियों की जगह निकालना तो काफी ज्यादा मुश्किल है, वहाँ आप इसकी मदद से बर्फ को कटिंग करने के बाद कम से कम पैदल चलने वाली या फिर बाइसिकल चलाने वाली जगह तो निकाल ही सकते हैं। नंबर आठ, L R S six four five. अपनी दो उंगलियों में बड़े-बड़े कंटेनर को पकड़कर उन्हें अपने हाथों में होल्ड करके आराम से चलने वाली ये मशीन भी देख लीजिए भैया। इस मशीन का होल्डिंग हैंड कैबिन के पीछे से आगे की तरफ आता है और अपनी लंबाई को कंटेनर की सेटिंग एडजस्टमेंट के हिसाब से कम ज्यादा कर लेता है और बड़े-बड़े कंटेनर को आराम से अपने हाथ में उठा लेता है। ये इलेक्ट्रिकल व्हीकल है और 230 किलोवाट का इसमें पावर है। कंटेनर को एक के ऊपर एक जमाना हो या फिर अच्छी खासी ऊंचाई से कंटेनर को उठाना हो, दोनों कामों में ये high performance and stability provide करता है। ट्रक ट्रेलर पर कंटेनर को रखने के लिए या फिर ट्रक के ट्रेलर से कंटेनर को हटाकर ट्रक ट्रेलर को खाली करने के लिए भी आप इसका यूज कर सकते हैं। नंबर सात, C T seven one eight compost turner. Vermeer composter द्वारा इस कंपोस्टिंग मशीन को बनाया गया है। इसका कैबिन ऊपर है और वर्किंग करने का एरिया एक टनल शेप में नीचे की तरफ है। क्रशर कंपोस्टिंग के लिए मशीन अपने साथ एडजस्ट हो जाने वाला बढ़िया एरिया रखती है और स्पेलिंग टूल के साथ इसके वर्किंग एरिया में घूमती हुई शार्प कोर्स कंपोस्टिंग का बढ़िया काम करती है। लार्ज साइज का टनल एरिया इस मशीन में कंपोस्टिंग के लिए दिया गया है।
आप इसे चलाते हुए मटेरियल को इसके निचले एरिया में लेकर अपनी जगह पर कंपोस्टिंग की प्रोसेस निपटा सकते हैं। कंपोस्टिंग के लिए आपको मटेरियल का transportation भी नहीं करना पड़ेगा और अपनी जगह पर रखा हुआ मटेरियल इसके साथ कंपोस्ट होकर वहीं रह जाएगा। नंबर छह बेडम्बो cutter soil mix. Pipe foundation के लिए या फिर बिल्डिंग फाउंडेशन के लिए ये मटेरियल डालने वाली जगह की सॉइल को खोजने के लिए या उसकी कटाई के लिए अब ड्रिलिंग मशीन चलाने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके साथ डुअल पोस्ट स्पेलिंग कटर लगे हुए हैं जो इसके लिफ्टिंग हेड के निचले एरिया में घूमते हुए सॉइल के अंदर पहुंच जाते हैं और सॉइल की कटिंग करते जाते हैं। पाइपलाइन डालने के लिए अगर आपको छोटे एरिया में ज्यादा गहराई तक खुदाई की जरूरत है तब आप इस मशीन के साथ आराम से इस तरह की खुदाई कर सकते हैं और पाइपलाइन को इंस्टॉल कर सकते हैं। इसके घूमते हुए dual spinning post soil cutting करते वक्त ज्यादा नॉइज भी नहीं करते हैं जिस तरह से दूसरी मशीनें करती हैं, और पाइल फाउंडेशन के लिए बीम इंस्टॉलेशन के लिए मशीन बढ़िया है। नंबर पाँच, T six five five third rock wheel. Hand handler cutting machine के साथ कटाई होते हुए आपने देखा होगा, छोटी डिस्क की मदद से मेटालिक चीजों को काट लिया जाता है, लेकिन ये मशीन हाथ में आने वाली नहीं है, इसे तो कैबिन में बैठकर चलाया जा सकता है। बर्मीर द्वारा इस मशीन को बनाया गया है, जिसके आगे घूमती हुई अच्छे खासे डायमीटर वाली और शार्प एज वाले डिस्क लगी हुई है, जो हाई क्वालिटी मेटालिक मटेरियल की बनी हुई है। सरफेस पर लो डेप्थ पर ड्रैग लाइन बनाने के लिए या सरफेस को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए इसका यूज किया जा सकता है। मिट्टी के कटाव को रोकने का भी ये काम करती है। इसके आगे लगी हुई डिस्क तेजी से घूमते हुए सरफेस पर आने वाली सॉफ्ट और हार्ड सभी मटेरियल को काट कर अलग-अलग कर देती है और पार्टीशन में बांट देती है भैया। नंबर चार, T one two two five terrain leveller. Unequal और अनकंफर्टेबल सरफेस को इक्वल बनाने के लिए इस मशीन का इस्तेमाल किया जा सकता है। ये मशीन टेरेन लेवलिंग का काम करती है। सरफेस किसी भी तरह का हार्ड हो या सॉफ्ट हो, तब इस मशीन को काम पर लगा दिया जाता है। ये सरफेस पर लेवलिंग का काम करेगी और सरफेस से उठी हुई चीजों को तोड़कर वहीं पटक देगी। रोड बनाने से पहले कई बार पत्थरों को तोड़ने के लिए काफी ज्यादा टाइम खराब किया जाता है, लेकिन इस मशीन के साथ अब रोड लेवलिंग का काम काफी ज्यादा इजी और कम वक्त का हो जाएगा। इसके साथ आप नए रोड को बनाने के लिए सरफेस तैयार कर सकते हैं या फिर किसी कच्चे रोड को ही आराम से चलने देने के लिए लेवलिंग कर सकते हैं। नंबर तीन, रोड प्रिंटर। ये मशीन बने बनाए रोड पर कलर प्रिंटिंग के लिए नहीं बनाई गई है, ये तो आरपी सिस्टम के साथ बनाई गई सरफेस कंस्ट्रक्शन वाली मशीन है। ब्रिकलेयर वाले रोड को अगर आप अब सरफेस पर भी जाना चाहते हैं या ब्रिकलेयर रोड को बिल्कुल जेंटल तरीके से सरफेस पर बनाना चाहते हैं, तब आप सरफेस पर इस मशीन को लगा सकते हैं। ये ब्रिकलेयर को जमीन पर एक कॉर्पोरेट की तरह बिछाती है। इसके लिए बस आपको कुछ लोगों को इसके ऊपर ही साइड पर खड़ा करना पड़ेगा, जो इसमें ब्रिक जमाते रहेंगे और जमाने के बाद इसमें से ब्रिक्स की लेयर सरफेस पर निकलती रहेगी और जमती रहेगी। सरफेस से जुड़ाई वाला मटेरियल ब्रिकलेयर के नीचे इस मशीन द्वारा जमता जाता है, जिसके बाद लहर के बीच आते ही जमीन से ब्रिकलेयर का जुड़ाव बढ़िया तरीके से हो जाता है और धीरे धीरे चलते हुए मशीन इस तरह के रोड को बनाने का काम तेजी से करती है भैया।
नंबर दो, विम्पो चिप स्प्रेडर। सीमेंट कंक्रीट के रोड पर तो केमिकल का कोई काम नहीं होता, लेकिन बिट्यूमिनस बने हुए रोड पर केमिकल की लेयर बुझानी पड़ती है। ये काम लगभग दुनिया के बहुत से देशों में होता है और इस तरह के रोड को बनाने के लिए ये मशीन बनाई गई है, जिसके बाद ग्रेवल की चिप्स को केमिकल लेयर पर बिछाने के लिए आपको बहुत कम टाइम चाहिए होगा और रोड केमिकल बिछाते ही ग्रेवल की चिप इसकी मदद से डालने के बाद जल्दी ही तैयार हो जाएगा। कई बार केमिकल को हार्ड कंडीशन में डालने के बाद इतनी देर हो जाती है कि उस पर चिप्स डालने का कोई मतलब ही नहीं होता और केमिकल वेस्ट हो जाता है, लेकिन इसकी मदद से चिप्स स्प्रे का काम बिल्कुल एक ही क्वांटिटी में पूरी सरफेस पर आसानी से किया जा सकता है। नंबर एक, पे हंड्रेड। ये मशीन जो अपने आप में एक बहुत बड़ा कंस्ट्रक्शन है, जिसे बड़ी-बड़ी माइनिंग साइट्स पर इस्तेमाल किया जाता है। लार्ज क्वांटिटी में मिनरल को निकालने के लिए इसका यूज किया जाता है। ये मशीन काफी ज्यादा लंबी है भैया, और मटेरियल को रोटेट कराने के लिए इसमें अच्छा खासा लंबा पुल बना हुआ है। माइनिंग के लिए इसके सबसे आगे वाले पार्ट पर रोटेटिंग डिस्क लगी हुई है, जिसमें बकेट्स लगाए गए हैं। ये बकेट अपने आप नुकीले दांत रखते हैं और घूमते हुए खुदाई का काम करते हैं। सरफेस को खोदने के साथ साथ मटेरियल को होल्ड भी करते हैं और मशीन के अंदर मटेरियल को डिस्चार्ज करने का काम भी इसके बकेट करते हैं भैया। बड़े बड़े डैम बनाने के लिए या फिर बड़े बड़े पहाड़ों को माइनिंग के जरिए हटाने के लिए आप इस मशीन का यूज कर सकते हैं, जिसका साइज भी काफी ज्यादा बड़ा है और काम भी। दोस्तों, इस तरह की और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और लेटेस्ट वीडियोस के लिए बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे हमारी वीडियोस आप तक पहुंचे सबसे पहले। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा और कौन सी मशीन आपको सबसे ज्यादा अच्छी लगी, हमें कमेंट करके जरूर जरूर और जरूर बताइएगा। हम आपके कमेंट्स का इंतजार करेंगे दोस्तों, भूलना नहीं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, गुड बाय।